Hello friends, welcome to my YouTube blog. चलिए आज आपको दिखाएंगे Stick Exercise. Stick एक ऐसा चीज़ है जो बहुत ही इजीली अवेलेबल होता है। तो आज हम एक Stick लिए हैं जो ऑलमोस्ट 5 फीट लॉन्ग है। वहाँ पे बहुत ही सिंपल और Effective कुछ एक्सरसाइज दिखाएंगे। देखिए ये Stick रोटेट कर रहा हूँ मैं। पहले मैं बता देता हूँ, आज मैं ज़्यादा डिटेलिंग में नहीं जाऊँगा, मैं सिर्फ Motivation के लिए ये एक्सरसाइज दिखा रहा हूँ, क्योंकि लोगों को जो Home workout करते हैं ना, उनको बहुत सारा प्रॉब्लम रहता है कि इक्विपमेंट्स नहीं है। तो ऐसे ही एक अगर Stick होता है तो उसमें हम लोग बहुत ही अच्छा वर्कआउट कर सकते हैं। उसी का कुछ एग्जाम्पल आपको दिखाएंगे। और देखिए मैं इस Stick को कैसे रोटेट कर रहा हूँ। ये बहुत सारा रोटेशंस है जो कि एक दिन में नहीं होगा, प्रैक्टिस करना पड़ेगा। और मेरा ख्याल से ये पहले बहुत ही स्लोली ट्राई करना है। तो ये जो रोटेशंस है ये आपका रिस्ट मोबिलिटी, शोल्डर मोबिलिटी के लिए बहुत ही अच्छा है। और ये देखिए, ये बहुत ही जाना माना एक्सरसाइज है शोल्डर मोबिलिटी के लिए। और ये Stick से बहुत सारा वर्कआउट किया जा सकता है। आपका कोर भी इसमें इन्वॉल्व हो सकता है। जैसे कि देखिए, ये मैं बैलेंस का एक वर्कआउट कर रहा हूँ और मेरा कोर इसमें एंगेज है। तो इसमें एक अलग सा मज़ा है। मतलब आप सिर्फ Stick Exercise कर रहे हैं, वो इजीली अवेलेबल है, आप उसको लेकर एक्सरसाइज कर रहे हैं, बहुत सारा एक्सरसाइज कर रहे हैं और आपका एक न्यू स्किल भी जनरेट हो रहा है, वो है stick रोटेशंस का। Stick रोटेशंस का ये जो है एक वॉरियर का स्किल है। तो अगर हम लोग रेगुलर प्रैक्टिस करते हैं तो उसमें हम लोगों का जो Mugdar एक्सरसाइज है उसमें बहुत ही हेल्प आएगा stick Rotation अगर हम लोग ठीक से सीख सकते हैं तो। देखिए अभी मैं क्रंचेस कर रहा हूँ और साथ में शोल्डर का भी वर्कआउट हो रहा है। तो ये सब एक दूसरा लेवल का एक्सरसाइज है, सिंपल भी है, Effective भी है और एडवांस भी है। मेनली आपका रिस्ट, फोरआर्म्स, ये सब का वर्कआउट हो रहा है बहुत ही इजीली। एक Stick जो है, ये देखिए मेरा 5 फीट लंबा एक Stick है और इसको मैंने कोई भी hardware shop से आपको मिल जाएगा, बिलो 100 रुपीज़ इसका कॉस्ट है। देखिए अभी जो ये वर्कआउट है, एक Stick को मैं उसका एक एंड में पकड़ा है और Stick को हॉरिजॉन्टल रखा है और उसी को मैं रोटेट कर रहा हूँ। ये शोल्डर, मेरा आर्म्स, रिस्ट और ग्रिप के लिए बहुत ही अच्छा वर्कआउट है। ये बहुत सारे शाओलिन या कुंफू चाइनीज़ मूवी में आपको दिखाई देगा कि ऐसे प्रैक्टिस हो रहा है। तो ये मेरा बहुत ही फेवरेट वर्कआउट है। देखिए मैं ग्रिप का पोजीशंस चेंज कर रहा हूँ। पहले मेरा प्लम जो था वो ग्राउंड के तरफ था, अभी मैंने उठा दिया। फिर मैं ग्रिप का पोजीशन चेंज करके ना डिफरेंट डिफरेंट मसल्स ग्रुप को एंगेज कर रहा हूँ। ये बहुत ही स्ट्रेंथ मिलता है इस Stick से। देखिए एक लॉन्ग Stick है, इस Stick से आपको कितना सारा वर्कआउट करने को मौका मिल रहा है।
सो गाइज, मैं ये बोलना चाहता हूँ कि इक्विपमेंट नहीं है ये सब सोच के वर्कआउट छोड़िए मत। देखिए इसे बोलते हैं हॉर्स स्टैंड या mabu, साउलिन में इसे बोलते हैं mabu. ये बहुत ही जाना माना वर्कआउट है। मैं आपका कोर और लोअर बॉडी सब कुछ एंगेज कर रहा हूँ, साथ में मेरा शोल्डर का भी वर्कआउट हो रहा है, एक आइसोमेट्रिक वर्कआउट हो रहा है, हॉर्स स्टैंड बोलते हैं। और साथ में मैं कैसे पकड़ रहा हूँ ये Stick को, एक एंड में पकड़ रहा हूँ और हॉरिजॉन्टल। देखिए मैं क्रंच कर रहा हूँ और Stick को मैं एकदम हॉरिजॉन्टली स्टेडी रखने का कोशिश कर रहा हूँ। ये बहुत ही इफेक्ट आ रहा है, एक ही वर्कआउट में बॉडी का बहुत सारा पार्ट्स में इफेक्ट आ रहा है, तो जो कि आज के ज़माने में बहुत ही हेल्पफुल है, क्योंकि हम लोग के पास टाइम नहीं है। शॉर्ट टाइम में हमको ज़्यादा ग्रुप ऑफ मसल्स ट्रेन करना है, तो प्लीज़ आप इसको ट्राई कर सकते हैं धीरे धीरे। मैं डिटेलिंग में नहीं गया, मैं एक एक चीज़ को अगर मैं डिटेल में दिखाऊंगा तो उसमें बहुत ही टाइम लगेगा। और मैं ये जो वर्कआउट है इसको strength training में मैं इंक्लूड करूंगा, इसको थोड़ा सा मैं चैलेंजिंग बना रहा हूँ। देखिए कुछ भी नहीं है, मेरा जो टॉवेल है वर्कआउट करने का टाइम में मैं जो टॉवेल यूज़ करता हूँ उसको मैं Stick का एक एंड में रैप कर दिया, बांध दिया, और दूसरा एंड को मैं पकड़ के जब वर्कआउट करूँगा ना तो यही Stick बहुत ही चैलेंजिंग हो जाएगा। आप ये ट्राई करके देख सकते हैं, ये बहुत ही चैलेंजिंग हो जाएगा और इतना प्रेशर आएगा मेरा शोल्डर के ऊपर, मेरा फोर आर्म्स के ऊपर, रिस्ट के ऊपर, तो बहुत ही strength training का जो एक्सरसाइज है वो बहुत ही अच्छा होगा इससे। लेकिन इक्विपमेंट देखिए कुछ भी नहीं है, एकदम मिनिमम इक्विपमेंट्स में। तो मैं यही बोलना चाहता हूँ कि ये सब इनोवेटिव आइडियाज़ अगर आप लोग डेली रूटीन में लगा सकते हैं तो आप आराम से वर्कआउट कर सकते हैं। इसी से मैं बाइसेप कर्ल कर रहा हूँ, देखिए नॉर्मल बाइसेप कर्ल्स करके आपको दिखा रहा हूँ। ये आपका बॉडी का बैलेंस भी डेवलप करेगा, बॉडी का मोबिलिटी डेवलप करेगा। आपका दोनों हाथ का स्ट्रेंथ अगर सेम नहीं है तो आपका अपने हिसाब से आप Stick को पकड़िए। देखिए मैं स्क्वाटिंग कर रहा हूँ और Stick को एकदम हॉरिजॉन्टल रखा, तो बहुत ही अच्छा प्रेशर मिल रहा है मुझको, मैं ही समझ सकता हूँ। और जो आप ये देख के अगर आप लोग ट्राई करेंगे तो आप लोग भी समझ पाएंगे कि कितना अच्छा वर्कआउट हो रहा है इस सिंपल सी चीज़ से। बॉडी बैलेंस का भी बहुत अच्छा वर्कआउट हो रहा है। ये मैं कुछ आइडिया आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। अगर आपको अच्छा लगे तो कृपया मेरा वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए दोस्तों के साथ, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। देखिए मैं रिवर्स कर्ल कर रहा हूँ जिसका इफेक्ट मुझे फोर आर्म्स में मिल रहा है, जिसके लिए मुझे कोई डंबल्स का ज़रूरत नहीं पड़ा, सिर्फ ये Stick से मैं कर रहा हूँ और मेरा टॉवेल को यूज़ कर रहा हूँ। अभी देखिए मैं शॉर्ट ग्रिप में पकड़ रहा हूँ, जैसे कि शॉर्ट पकड़ते हैं।
बहुत ही बेनिफिशियल वर्कआउट है। इसी में मैं थोड़ा desi flavour ऐड किया। मेरा Mugdar को यूज़ कर रहा हूँ, एक हैंड में Mugdar स्विंग हो रहा है और एक हैंड में मैं इसको पकड़ रहा हूँ। और यही मूव को मैं फुल बॉडी वर्कआउट में भी यूज़ करूँगा। Mugdar को मिक्स किया Stick के साथ और स्क्वाटिंग भी करूँगा। नेक्स्ट ये देखिए मैं स्क्वाटिंग कर रहा हूँ और Mugdar स्विंग कर रहा हूँ और Stick को एकदम स्टेडी हॉरिजॉन्टली पकड़ के रखा है, तो बहुत ही बेनिफिट मिल रहा है। मेरा कोर, मेरा फुल बॉडी में बहुत ही इफेक्ट आ रहा है इसका। मुझे लगता है कि ये वर्कआउट आपको अच्छा लगा। अगर आपको अच्छा लगे तो कृपया मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय। और मैं चाहूँगा कि आप ये ट्राई कीजिए। कोई भी आपको जानकारी चाहिए तो आप मुझे कमेंट्स कीजिए, मैं जवाब देने का कोशिश करूँगा ज़रूर। और डिटेल में मैं वीडियो बनाऊँगा, लेकिन पहले आप लोग अगर इसको देखें तो इसको कैसा लगा और इसमें और आपको क्या क्या चाहिए, क्या प्रॉब्लम हो रहा है, क्या नहीं हो रहा है, मुझे थोड़ा कमेंट्स में बोलिए, इंटरेक्ट कीजिए। Thank you.